गुड आफटरनून स्टुटेंट क्लास फिफ्थ मॉरल वेल्यू बेटा हमने चैप्टर रीड करा था दा सैंडी रोड चैप्टर नमबर शिक्स इसकी मेरे को एक्सराइज कराना थी ठीक है तो हम एक्सराइज पर आ जाईए यह ट्रू फॉल्स है ठीक है ना हमारा इन डिफ्रेंट काइड आप इसमें एका तू ठीक है है सेकेंड वाले में भी डू है तो थर्ड वाले में हम रू करेंगे ठीक है फोर्त वाला जो है उस उप्षन पी टू आएगा फ़िके कर बंधोड या कोंट्रेक्ट टैडली यह ए्ट्राइट ठीक एक्षन अगे क्ष दा पेकेज इस गुट इन डेश क्रें अलोंग विट मैट निम्रियर सं में सम आजाएगा ठीक है आप सम लिखना है सो भी हेव गाइद इन डेश को अधर पीपल वा रीडिंग दा पोजिशन आप पोजिशन देखता है आप मैंने इसमें डारेक लिख दिया इहां पर पोजिशन ठीक है एवरिवन वास्टू है दिस एस फालो अप दिम्रियर ट्राइड ग्लेड आएगा इसमें आप ग्लेड टिक कर देंगे है ठीक है ना जॉइफूल डिलाइड या हैपी ठीक है दी डैश जंप डाउन इंटो दा होल दे हैड डग एंड कीप दिजड़ आइस तो दा रॉप ड्रेड या मर्चेंट आएगा इसमें ठीक है यह को आंसा दा फॉलो इंग कोश्चन नहीं है करना पर इमेजिन वाले कोश्चन आंसार है फ़स्ट कोश्चन एंट इस अटा फॉलोंग कोश्चन ठीक है ये ओके ये तकोश्चन नुमर् फरस्ट है तो गें प्रॉप्ट वाट दिजाने मर्चेंट जीर देट देड़ मेर्चेंट डाउन थेर्ट का देड़ अटूंट श्वर्चीं थीक है ना ठीके, after taking miles, what did the merchant say, after taking miles, the merchant said, now you people on through the water and the firewood, firewood, जो हमाई लकड़ी दीना, उसको और जो water के भीच, ठीके, On seeing the flashing star, what did the guide say, the guide say to the driver, stop, we are in the same place, where we are, how did the merchant come to know, that there must be water somewhere, he saw some grass and so there must be water somewhere, he came, What did merchant place a flag on the well, the merchant place a flag on the well, so that the passing travel could see in the same order, ठीके, ये question answer थे, complete हो गया, ये chapter आपका, next chapter है, weekly friend, ठीके, तम इसको next part पढ़ेंगे, ओके, thank you,